नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh का डिजिटल प्लेटफॉर्म और आपके साथ एक बार फिर मैं हूं आयुष मिश्रा। टेस्ट क्रिकेट में पिच को लेकर जजमेंट आए दिन होती रहती है। अगर पिच पर बहुत सारे रन बन गए तो उसे पाटा कहा जाता है और अगर पिच दूसरे या तीसरे दिन ही टर्न करने लगे तो उसे खराब पिच का दर्जा दे दिया जाता है। खासकर भारत में अगर कोई टेस्ट मैच दूसरे या तीसरे दिन तक खत्म हो जाए तो आलोचक पिच पर तुरंत सवाल करने लगते हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच हो रहे दूसरे टेस्ट मैच में एक बार फिर चेन्नई की पिच पर सवाल उठने लगे हैं। लेकिन इन तमाम आलोचकों को भारत के दिग्गज क्रिकेटर sunil gavaskar ने लताड़ लगाई है। gavaskar ने कहा कि भारत में जब गेंद घूमने लगती है तो लोग सवाल करते हैं, लेकिन जब इंग्लैंड में गेंद जबरदस्त सीम होती है तब कोई नहीं कुछ बोलता। gavaskar ने लंच ब्रेक के दौरान स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत के दौरान ये सारी बातें कही। भारत की पिचों पर हमेशा सवाल उठाए जाते हैं, लेकिन इंग्लैंड में घास भरी पिच को अच्छा बताया जाता है। sunil gavaskar ने स्पिन की मददगार पिचों पर सवाल उठाने वालों से कहा कि ये टेस्ट मैच है, यदि आपको स्पिन नहीं खेलनी तो इंडोर एकेडमी की पिच पर जाइए, वहां पर गेंद बिल्कुल सीधी आती है। चेन्नई में दूसरे टेस्ट की पिच पर इंग्लैंड के कई पूर्व क्रिकेटरों ने सवाल उठाए। इनमें पूर्व कप्तान माइकल वॉन सबसे आगे थे। उन्होंने चेन्नई की इस पिच को बीच तक कह दिया। sunil gavaskar ने पिच की आलोचना करने वालों पर पलटवार करते हुए कहा, जब वो इंग्लैंड में ऐसी पिच बनाते हैं जहां पर गाय और भैंस आसानी से चर सकते हैं, तब कोई शिकायत नहीं करता। वहीं भारत में दूसरी पारी में 134 रन का स्कोर पार किया, तब gavaskar ने चुटकी लेते हुए कहा, भारत ने इंग्लैंड के पहले पारी के स्कोर को पीछे छोड़ दिया है। इसका मतलब है कि ये पिच बल्लेबाजी के लिए खराब नहीं है। ऐसा लगता है या तो इंग्लैंड के स्पिनर्स फायदा नहीं उठा सके या भारत ने बढ़िया बल्लेबाजी की है। gavaskar ने आगे कहा कि अगर पिच अच्छी नहीं होती तो मेजबान टीम भी मामूली से स्कोर पर निपट जाती। हमने रोहित शर्मा को 150 रन बनाते हुए देखा है, वो गेंद के करीब जाकर खेल रहा था। पिच की आलोचना करना गैर जरूरी है। इंग्लैंड में सीम के लिए मददगार पिच होती है। ऑस्ट्रेलिया वहां पर 46 रन पर सिमटा था। पूरे मैच में गेंद सीम होती रही, किसी ने एक बार भी इसके बारे में बात नहीं की। यह हमेशा भारतीय पिचों को लेकर ही होता है। जब भी गेंद स्पिन होती है तो लोगों को समस्या होती है। ये चुनौती भरी पिच है और क्रिकेट ऐसा ही है। पहले टेस्ट में पहले दो दिन जब कुछ नहीं हो रहा था तब लोग कह रहे थे कि ये बोरिंग है, कुछ तो हो ही नहीं रहा, बैटिंग करना कितना आसान है। इसलिए जो कुछ भी हम कहते हैं उसमें संतुलन होना चाहिए, हर समय शिकायत नहीं करनी चाहिए। चेन्नई की पिच को लेकर 14 फरवरी को इंग्लैंड के माइकल वॉन से ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न तक भिड़ गए थे। वहीं इंग्लैंड के ही पूर्व स्पिनर Graeme Swann और monty panesar ने पिच के पक्ष में ट्वीट किया था। भारत को जीत के लिए अभी भी इस मुकाबले में सात विकेट की जरूरत है और टेस्ट मैच में अभी दो दिन बाकी हैं। जहां इंग्लैंड को जो रूट से काफी उम्मीदें होंगी, वहीं भारत ये उम्मीद करेगा कि कल अगले दो सेशन के अंदर इंग्लैंड ऑल आउट हो जाए। आपको हमारी यह खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए TV9 Bharatvarsh. नमस्कार।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।